आज तीसरे दिन का आर्थिक पैकेज जो पूरी तरह से खेती बाड़ी को लेकर है, वो देश ने देखा और सुना। प्रधानमंत्री और वित्तमंत्री की तीन दिन की jumla package घोषणाओं से एक बात साफ है कि मोदी सरकार हैडलाइन मैनेजमेंट से हेल्पलाइन मैनेजमेंट तक का सफर तय करने में पूरी तरह से फेल साबित हुई है। बीस लाख करोड़ का पैकेज देशवासियों के लिए राहत का पैकेज कम, बल्कि वूडू इकोनॉमिक्स पैकेज अधिक साबित हुआ है। वादों के सब्ज बाग से मदद की हकीकत तक पहुंचने में सरकार ने पूर्णतया देश को निराश किया है। कोरोना महामारी में सबसे बड़ा संकट अन्नदाता किसान व राष्ट्र निर्माता मजदूर झेल रहे हैं। मरहम लगाने की बजाय मोदी सरकार किसान मजदूर को घाव दे रही है तथा मदद करने की बजाय किसान को कर्ज के जंजाल में धकेल रही है। एक बात साफ है कि मोदी सरकार न किसान की पीड़ा समझती है और ना ही खेती की समस्या। इसीलिए खेती के नाम पर परोसे जा रहे सब्ज बागों में एक फूटी कौड़ी भी मदद के नाम पर किसान को नहीं मिल पाई। क्या वित्त मंत्री ये जानती हैं कि किसान को दिया जा रहा न्यूनतम समर्थन मूल्य किसान की लागत से कम है? ना आज उसका हल बताया और ना ही सही कीमत देने का रास्ता। केवल नया कानून बनाने के जुमले से क्या किसान को फसल का सही मूल्य मिल जाएगा? काश वित्त मंत्री रबी फसलों के लिए दी गई कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की दो हज़ार बीस इक्कीस की रिपोर्ट पढ़ लेती तो फिर इस प्रकार झूठ बोलकर देश को बरगलाने से बच पाती। आज किसानों को समर्थन मूल्य से भी अधिक फसल की लागत आ रही है। ये हम नहीं कह रहे, ये प्रधानमंत्री जी का गृह प्रदेश गुजरात, भाजपा शासित हरियाणा और मध्य प्रदेश जैसे प्रांत कह रहे हैं। गेहूं का मौजूदा न्यूनतम समर्थन मूल्य है उन्नीस सौ पच्चीस रुपया प्रति क्विंटल, पर सी ए सी पी को, कृषि लागत और मूल्य आयोग को गुजरात कहता है कि वहां के किसान को लागत पड़ती है उन्नीस सौ उनचास रुपया प्रति क्विंटल। हरियाणा की भाजपा सरकार कहती है कि हरियाणा के किसान को गेहूं की लागत पड़ती है दो हजार इक्यासी रुपया प्रति क्विंटल। और ये सब कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की रबी दो हज़ार बीस इक्कीस की रिपोर्ट में दर्ज है।
चने का न्यूनतम समर्थन मूल्य है चार हजार आठ सौ पचहत्तर रुपया प्रति क्विंटल, पर हरियाणा की भाजपा सरकार सी ए सी पी को कहती है कि मूल्य पड़ता है किसान को पांच हजार दो सौ नवासी रुपया प्रति क्विंटल। अर्थात बाजार में किसानों को फसल के दाम नहीं मिल रहे और न्यूनतम समर्थन मूल्य जो सरकार नहीं दे रही उससे ज्यादा भी किसान को लागत आ रही है। तो वित्त मंत्री और प्रधानमंत्री ये बनाए कि कानून बनाने से क्या होगा जब आज किसान की ये दयनीय स्थिति है। रबी की फसलों की कीमत न मिल न, न मिल पाने से देश के किसान को पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान हुआ है, पर नुकसान भरपाई के नाम पर एक फूटी कौड़ी नहीं दी। आज किसान को आकर्षक कीमत देने बारे और कानून बनाने बारे बड़ी बड़ी बातें वित्तमंत्री द्वारा कही गई, पर यह नहीं बताया कि मोदी सरकार MSP पर ही फसल क्यों नहीं खरीद रही। क्या वित्तमंत्री यह जानती हैं कि सरकार कुल फसल उत्पादन का मात्र पच्चीस से तीस प्रतिशत ही न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP पर खरीदती है, खास तौर से वो भी गेहूं और धान, क्योंकि उसे जन वितरण प्रणाली या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से वितरित किया जाता है। उदाहरण के तौर पर दो हज़ार उन्नीस बीस में रबी एवं खरीफ फसल का कुल उत्पादन देश में हुआ छब्बीस पॉइंट नब्बे करोड़ टन, पर MSP पर फसल खरीदी गई रबी फसलें सात पॉइंट उन्नीस करोड़ टन, यानी मात्र साढ़े छब्बीस प्रतिशत। अब कोरोना संकट के चलते बाजार तो उपलब्ध है ही नहीं, तो ऐसे में किसान क्या करे? दो हज़ार बीस इक्कीस के रबी सीजन में अकेले गेहूं की फसल का अनुमानित उत्पादन है दस करोड़ टन, यानी उन्नीस सौ पच्चीस रुपया प्रति क्विंटल के हिसाब से लगाएं तो कुल लागत होगी एक लाख बानवे हजार पांच सौ करोड़ रुपया। मोदी सरकार MSP पर गेहूं की खरीद कर रही है मात्र पैंतीस प्रतिशत या तीन सौ पचास लाख टन। बाजार के अभाव में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, अन्य राज्यों से खबर आ रही है कि मात्र के किस, किसान की गेहूं चौदह सौ रुपया से सोलह सौ रुपया क्विंटल में बिक रही है, क्योंकि बाजार नहीं है। केवल इसी से अकेले गेहूं की फसल में जो उन्नीस सौ पच्चीस रुपया प्रति क्विंटल से कम की बिक्री होगी, किसान को नुकसान होगा इक्कीस हजार करोड़ रुपए का।
अगर रबी की अन्य प्रमुख फसलें जैसे सरसों, चना, मसूर इत्यादि भी लगा लें और उनमें भी इसी प्रकार या इससे ज्यादा नुकसान है तो नुकसान उन फसलों में होगा इक्कीस हजार करोड़ रुपया। और यही हाल फल, सब्जी, फूल पैदा करने वाले किसान का है। वो केले लगाने वाला किसान हो, वो अंगूर, सेब फल या संतरा पैदा करने वाला किसान हो, टमाटर, आलू या प्याज पैदा करने वाला किसान हो या सब्जी पैदा करने वाला किसान, अकेले मार्च, अप्रैल और मई माह में फल, सब्जी और फूल पैदा करने वाले किसान को दस हजार करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान हुआ है। इस प्रकार से किसान को अकेले रबी फसलों में और पिछले लगभग दो माह में पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान हुआ। उम्मीद थी कि किसान के नुकसान की भरपाई बारे एक पैकेज दिया जाएगा, परंतु एक फूटी कौड़ी भरपाई के नाम पर किसान को नसीब नहीं हुई। किसान सम्मान निधि योजना की बहुत बड़ी चर्चा की गई। कहा गया कि छह हजार रुपया सालाना बजट में प्रावधान कर किसान को दिया जा रहा है। उसका सच भी आज हम उजागर करने वाले हैं। भारत में चौदह चौदह करोड़ चौसठ लाख किसान हैं। ये हम नहीं कह रहे, ये भारत सरकार का एग्रीकल्चर सेंसस दो हज़ार सोलह कह रहा है। मोदी सरकार के मुताबिक पीएम किसान सम्मान निधि योजना में मात्र आठ पॉइंट बयालीस बाई आठ पॉइंट बाईस करोड़ किसान ही चिन्हित कर किए जा पाए हैं, यानी छह करोड़ बयालीस लाख किसान मोदी सरकार के मुताबिक भी आज आ, किसान सम्मान निधि से बाहर हैं। और यही नहीं, मोदी सरकार ये शेखी तो बघारती है कि किसान हर किसान को सालाना छह हजार रुपया प्रति वर्ष दिया, पर यह नहीं बताती कि साढ़े पांच साल में किसान की प्रति हेक्टेयर कीमत को पंद्रह हजार रुपया प्रति हेक्टेयर बढ़ा दिया है। कैसे? मोदी सरकार ने डीजल पर एक्साइज ड्यूटी तीन रुपया छप्पन पैसे प्रति लीटर से बढ़ाकर साढ़े पांच साल में इकतीस रुपया तिरासी पैसे प्रति लीटर कर दी, यानी साढ़े पांच साल में अकेले डीजल पर आठ सौ प्रतिशत टैक्स की बढ़ोतरी की गई है, जिससे लाखों करोड़ कमाया जा रहा है। यही नहीं, मई दो हज़ार चौदह में डी ए पी खाद की कीमत थी ग्यारह सौ पच्चीस रुपया प्रति बैग, आज वो बढ़कर हो गई है चौदह सौ रुपया प्रति बैग।
यूरिया खाद के कट्टे की कीमत पांच किलो कम कर दी गई, पर कीमत वही रही। पांच पांच किलो कम कर पचास से पैंतालीस किलो कर दिया, पर कीमत वही रही। सुपर खाद की कीमत दो सौ साठ रुपया से बढ़ाकर साढ़े तीन सौ रुपया कर दी गई। और यही नहीं, पहली बार खेती पर टैक्स लगाया गया, जी एस टी लगाया। खाद पर पांच प्रतिशत जी एस टी, कीटनाशक दवाई पर अठारह प्रतिशत जी एस टी, खेती के उपकरणों पर बारह प्रतिशत जी एस टी, यहां तक कि किसान के ट्रैक्टर के टायरों पर भी अठारह प्रतिशत जी एस टी। और इस प्रकार से पंद्रह हजार रुपया प्रति हेक्टेयर अतिरिक्त लागत बढ़ा दी गई किसान की फसल की, और आधे किसान को छह हजार रुपया सालाना देकर वाहवाही पीटने की कोशिश की जा रही है।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।